Gujrat के मोरबी में ब्रिज टूटा 130 से ज्यादा मौतों की पुष्टि हो चुकी है। मुनाफे के लालच में टिकट बेचने वालों ने क्षमता से ज्यादा लोगों को टिकट दे दिए। 100 की क्षमता वाले ब्रिज पर 500 लोग थे। बिना फिटनेस करवाए चार दिन पहले ब्रिज खोल दिया गया। आरोप तो यह भी है कि चुनाव के कारण समय से पहले इसको चालू कर दिया गया। मुनाफा और राजनीति दो चीजें, इन दो चीजों ने हम आम लोगों को तिल तिल कर मरने पर मजबूर कर दिया है। हमारी जान की कीमत बची नहीं है। मुनाफा, मुनाफे के लिए सड़क का निर्माण घटिया सामग्री से कर दिया जाता है। मुनाफे के लालच में दिवाली की हर मिठाई में नकली मावा मिला दिया जाता है। खाने पीने की सामग्री में मिलावट की जाती है, सब्जियों में भर भर कर पेस्टिसाइड डाल दिए जाते हैं। कोविड में मुनाफे के लिए बेड बेचे जाते हैं, ऑक्सीजन की कालाबाजारी की जाती है। ऐसी दवाइयां हम पे आजमाई जाती है जिनका कोविड पर कोई असर होना ही नहीं है। फिर राजनीति, एक एयरलाइंस कंपनी की कई फ्लाइटें बीच हवा में तकनीकी गड़बड़ी के कारण आपातकालीन लैंडिंग करनी पड़ी। कहा जाता है कि इस कंपनी को राजनीतिक प्रश्रय है, इस कारण ये बिना सुरक्षा मानकों को फॉलो किए अपना संचालन कर रही है। सवाल यह है कि क्या इस घटना के बाद मृतकों के प्रति संवेदना जताकर, मुआवजा देकर, या हमने बहुत अच्छा बचाव कार्य किया, राहत कार्य किया, टेलीविजन पर इस बाबत इस तरह की बाइट देकर आप अपनी जिम्मेदारी से निवृत्त हो जाएंगे? गुजरात में चुनाव है, इस मुद्दे पर सारे राजनीतिक दल आगे बढ़कर दावे करेंगे, आरोप प्रत्यारोप भी लगाएंगे, लेकिन क्या आम आदमी की जिंदगी की कोई कीमत होगी? क्या गुजरात की सरकार, केंद्र सरकार, राज्यों की सरकारें, इनमें से कोई एक आगे आकर कहेगा कि हमारे यहां जान की जोखिम वाले किसी भी काम को पास नहीं किया जाएगा? मिलावट, स्तरहीन काम या ऐसी किसी भी चीज जिसमें जान की जोखिम हो, सेहत को खतरा हो, उससे किसी हाल में अप्रूव नहीं किया जाएगा। इतना ही नहीं, ऐसी किसी चीज से अगर किसी की जान का कोई नुकसान हुआ तो कम से कम मौत की सजा, जी हां, मौत की सजा का प्रावधान रहे, ऐसा कानून हम बनाने जा रहे हैं।